हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ दो केक जो कि दो डिफरेंट flavours में बनने जा रहे हैं, मगर उन दोनों की थीम एक ही है that is Masha and bear photo cake. तो ये केक है एक Chocolate truffle में बनने जाएगा और दूसरा जो है वो वैनिला में जाएगा बेस, मतलब वो उसका मैंने बनाया है Rajbhog flavour. तो आप देख सकते हैं सेम थीम अगर दो डिफरेंट इसमें ये केक कैसे बनता है। तो फर्स्ट हम लोग देखेंगे कि photo cake in chocolate truffle. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन मैंने स्पंज के हिस्से कर दिए हैं और आप देख सकते हैं ये मैंने प्रीमिक्स से बनाया हुआ स्पंज एकदम परफेक्ट स्पंज बना है। ये है हमारी शुगर सिरप और ये जो मैंने लिया है इसे बोला जाता है Chocolate गैनेश, जो कि मैंने बनाया है 400 ग्राम डार्क Chocolate और उसी के साथ मैंने फ्रेश क्रीम 200 ग्राम, मतलब हाफ में उसका ऐड किया two is to one proportion में, और बना के इसको थोड़ी देर फ्रीज़ में रखना है। ये आपको पॉइंट बहुत अच्छे से याद रखना है ताकि ये जो Chocolate गैनेश है वो अच्छे से सेट होना चाहिए। अगर आप इसकी कंसिस्टेंसी देख रहे हो तो देखिए कंसिस्टेंसी कुछ इस टाइप से चाहिए कि वो ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं और बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं, जो कि हमारे लेयर्स में काफ़ी अच्छे से फैल सके। तो लेयर्स ले लेते हैं वन बाय वन। तो यहाँ पे मैंने बेस ले लिया है, फर्स्ट लेयर रख दी है। सोकिंग बहुत कम करना Chocolate वाले गैनेश में, क्योंकि ये स्पेशली truffle Cake है जिसमें व्हिप क्रीम का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं होता है। जो Chocolate गैनेश है वो मैं लेयर में डाल देती हूँ। तो आप देख सकते हैं अगर इस टाइप से कंसिस्टेंसी है तो काफ़ी अच्छे से मूव होता है ये। तो with the help of spatula देखिए मैं किस टाइप से उसको बिल्कुल लेयर तक इक्वली स्प्रेड कर रही हूँ। जो एक्स्ट्रा है वो निकाल लेते हैं। अगेन सेम सेकंड लेयर यहाँ पे मैं प्लेस कर देती हूँ और आप देख सकते हैं जो सोकिंग है वो बहुत ही कम कर रही हूँ। अगर आप नहीं कर रहे तो भी कोई इशू नहीं है, मॉइस्चर अच्छे से रहता ही है। और इसके ऊपर भी मैं गैनेश डाल देती हूँ और उसको भी अच्छे से स्प्रेड कर देती हूँ। जैसे कि मैंने आपको हमेशा बोला है कि सेकंड लेयर होने के बाद साइड से भी कवर कीजिए ताकि जो लेयरिंग है वो बहुत प्रॉपर तरीके से होती है। तो कोई भी केक हो उसी में आपको ये सब प्रोसीजर करनी है। तो आप देख सकते हैं ये प्योर Chocolate truffle Cake बनने जा रहा है, जहाँ पे व्हिप क्रीम का बिल्कुल भी इस्तेमाल हम लोगों ने नहीं किया है। और उसके ऊपर मैं रख रही हूँ हमारी थर्ड लेयर, लास्ट लेयर, उसको भी मैं थोड़ा सा हल्का सोक कर लेती हूँ और गैनेश के हेल्प से इसको मैं क्या कर देती हूँ, पूरी तरीके से कवर कर लेती हूँ। जो हमारा Chocolate truffle Cake होता है उसको काफ़ी थोड़ा सा केयरफुली हैंडल करने की चीज़ें होती हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं मेरा केक कवर हो चुका है, तो इसको पहले तो मैं आधा घंटा फ्रीज़ में सेट कर लूँगी, उसके बाद ही इसकी फ़ाइनल फिनिशिंग करती हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा केक सेट हो चुका है और जो फाइनल फिनिशिंग है मैंने एक छोटा स्पैचुला ले लिया है। तो थोड़ा सा गर्म पानी में ये स्पैचुला आप उसमें डुबा सकते हो या फिर जो स्पैचुला है वो थोड़ी सी गैस के आँच पे थोड़ा सा गर्म करके आप इसको हेल्प से प्लेन कर सकते हो।
इससे क्या हो जाएगा, जो ऊपर की फिनिशिंग आती है, साइड की फिनिशिंग आती है Chocolate truffle Cake में, वो बहुत अच्छे से आती है। तो हमेशा याद रखना, जब भी truffle Cake है पहले केक को सेट करना और उसके बाद लास्ट फिनिशिंग करना। तो यहाँ पे मेरा फिनिश हो चुका है। तो ये मेरा फ़ोटो शीट है, ये पूरा वन के जी का केक बनने जा रहा है। तो मैंने यहाँ पे एक फुल शीट ले ली है और जो सर्कल शेप में था तो मैं इसको क्या कर देती हूँ, एक कट लगा के एक फ़ाइनल हमारा design बना लेती हूँ। तो ये आपको कहीं पे भी बेकरी के जहाँ पे भी मटेरियल मिलते हैं वहाँ पे आपको ये आसानी से मिल जाती है। ये एडिबल शीट होती है। तो इसको देखिए, जैसे ये स्टिकर होता है उस टाइप से ये निकलती है और मैं इसको इसके ऊपर रखने जा रही हूँ। परफेक्ट, यस। तो इसके एक बार हाथ लगाने के बाद बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं करना, एक बार इसको स्टिक कर दिया तो इसको निकालना नहीं। थोड़ा सा न्यूट्रल जेल ले लिया है मैंने, उसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया और आप देख सकते हैं वो न्यूट्रल जेल मैं इसके ऊपर स्प्रेड कर रही हूँ। इससे हमारा जो शीट है वो ड्राई नहीं होगा, उसके साथ मॉइस्चर बना रहेगा और जो शीट है वो शाइन भी करेगी। तो ये न्यूट्रल जेल का उसके ऊपर इम्पोर्टेंस होता है। Then side से मैं ड्रिपिंग निकालने जा रही हूँ। तो मैंने यहाँ क्या कर दिया है, जो हमारा Chocolate गैनेश है जो नॉर्मल हम लोग बना के यूज़ करते हैं वो पोरिंग कंसिस्टेंसी वाला मैंने यहाँ पे ले लिया है। Then with the help of piping bag मैं यहाँ पे इसकी ड्रिपिंग यूज़ कर रही हूँ। नाउ आप देख सकते हैं मेरी ड्रिपिंग यहाँ पे पूरी तरीके से कवर हो चुकी है। सेम जो Chocolate गैनेश हम लोगों ने अंदर स्प्रेड किया था वो मैंने एन फोर्टी सिक्स नोज़ल में डाल दिया है और with the help of that nozzle मैं सिंपल यहाँ पे स्टार्स निकाल के मार्क कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा design नहीं करनी होती है photo cake में, जितना photo cake सिंपल रहेगा उतना ही वो दिखने में अच्छा दिखता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो Chocolate गैनेश थोड़ा सा गाढ़ा होता है वही यूज़ करना है design के लिए। वो Chocolate गैनेश आप विप विप्ड और विदाउट विप्ड ऐसा भी यूज़ कर सकते हो। आप उसको मशीन से विप भी कर सकते हो अगर आप design के लिए कर रहे हो, या फिर गाढ़ा है तो एज इट इज़ भी आप यूज़ कर सकते हो। तो सेम नोज़ल से मैं क्या कर देती हूँ, नीचे भी बॉर्डर बना लेती हूँ। तो बहुत सारे video में मैंने ये वाली नोज़ल यूज़ की है, इसके बॉर्डर्स आपको दिखा है। Chocolate truffle में शायद ये फर्स्ट टाइम है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा पूरा ट्रफल से कवरिंग डिज़ाइनिंग हो चुका है। और यहाँ पे मैं थोड़े से गोल्डन स्प्रिंकल यहाँ पे ले लिए हैं क्योंकि Chocolate में स्पेशली गोल्डन का इफ़ेक्ट बहुत अच्छा दिखता है। तो ऊपर जो छोटे छोटे स्टार निकाले हैं उसके ऊपर मैं छोटे छोटे स्प्रिंकल स्टिक कर लेती हूँ। परफेक्ट। और लास्ट में मैं क्या कर देती हूँ, छोटे से मेरे पास बटरफ्लाई है एडिबल, थोड़े से पिंक और ब्लू कॉम्बिनेशन में इसको अल्टरनेटली मैं स्टिक कर देती हूँ। And with the help of whip cream यहाँ पे मैंने नाम लिख लिया। So the final look of your cake is ready. This is a photo cake in chocolate truffle, कहीं पे भी व्हिप क्रीम का यूज़ नहीं है और बहुत ही प्यारा सा Masha and bear theme cake हमारा रेडी हो चुका है। तो ये हो गया हमारा photo cake.
वन हाफ़ पोर्शन। अभी हम लोग देखते हैं हमारा Rajbhog flavour में ये जो photo cake है सेम थीम का वो कैसे बनता है। तो यहाँ पे मैंने वैनिला वाला स्पंज लिया है जिसके मैंने तीन हिस्से कर दिए हैं। Then ये है हमारा सोक वाटर और ये है Rajbhog क्रश। बहुत अच्छा फ्लेवर लगता है ये भी। और विप्ड क्रीम सेम जैसे हम लोग हमेशा करते हैं, एक लेयर लेना है, उसकी सोकिंग करनी है। यहाँ पे मैंने सोकिंग जो है वो नॉर्मल वाटर से की है। और इसके ऊपर हम लोग कर देते हैं हमारी आइसिंग। नॉर्मल वाइट वाली जो विप क्रीम है वो है, उसके ऊपर मैं डाल देती हूँ Rajbhog क्रश। ये हल्का थोड़ा सा मीठा होता है टेस्ट में, इसलिए मैंने यहाँ पे शुगर सिरप यूज़ नहीं किया, नॉर्मल वाटर लिया है। नहीं तो क्या होता था, हाँ, जो केक का फ्लेवर है वो ज़्यादा मीठा होता था। तो इसके ऊपर मैंने रख दिया है सेकंड लेयर और सेम प्रोसीजर से हम क्या करेंगे, पूरे केक को कवर करेंगे। Soaking, icing, then crush and again layering and final finishing, यही होती है हमारी हर इस केक की प्रोसीजर। तो सेम मेथड फॉलो करके हम क्या कर देते हैं, पूरे केक को अच्छे से कवर कर लेते हैं। सो, देखिए यहाँ पे मैंने तीनों लेयर अच्छे से रख ली हैं और यहाँ पे with the help of scraper मैं इसको साइड से भी कवर कर लेती हूँ ताकि जो एक्स्ट्रा है वो निकल जाए और ऊपर से भी फाइनल फिनिशिंग दे देती हूँ। That's it. सो यहाँ पे मेरा ये केक जो है वो एकदम रेडी है। नाउ ये मेरी देखिए सेम Masha & Bear की दूसरी फ़ोटो शीट है, उसको भी मैं पहले क्या कर देती हूँ, राउंड शेप में कट कर लेती हूँ। तो ये मेरी हाफ शीट है, इसके पहले जब हमने देखा था वो पूरी फुल शीट थी। तो यहाँ पे मैं क्या करती हूँ, मुझे design निकालनी इसलिए मैंने हाफ शीट यूज़ की है। तो सेंटर में मैं इसको स्टिक कर देती हूँ। That's it. Again same neutral gel और थोड़ा सा वाटर, उसको भी मैं स्प्रेड कर देती हूँ ताकि मॉइस्चर बना रहे, हमारे जो शीट है वो शाइन ज़रूर करे। तो स्पून से स्प्रेड करने से स्प्रेड करने में आसानी होती है और लास्ट जो होता है वो हमेशा इससे करना है स्पैचुला से, ताकि एक स्प्रेड जो है वो इक्वल हो, एक्स्ट्रा जो क्रीम है वो भी निकल जाए और एक बिल्कुल पतली सी लेयर जो है न्यूट्रल जेल की वो बने, ताकि सब सामने वाले को देखने में लगना चाहिए कि एक बिल्कुल शाइन सी लेयर है। नाउ यहाँ पे मैं थोड़ा सा पर्पल का एक कॉम्बिनेशन बनाने जा रही हूँ। आप डायरेक्टली पर्पल कलर यूज़ कर सकते हैं, जिनके पास नहीं है उनके लिए बता रही हूँ। पिंक कलर में जब स्काई ब्लू कलर आता है तो हल्का पर्पल कलर बनता है। तो बिल्कुल थोड़ा सा मैंने ब्लू लिया है और आप देख सकते हैं मैं जैसे इसको मिक्स कर रही हूँ तो ये जो कलर कॉम्बिनेशन है वो बहुत अच्छा दिखता है। आप डायरेक्टली पर्पल शेड का भी जेल कलर यूज़ कर सकते हो। तो एक साइड में मैंने हल्का वाइट क्रीम डाल दिया और एक साइड पे ये कलर डाल दिया है और आप देख सकते हैं बहुत मिक्सिंग नहीं किया है तो हल्का हल्का वाइट पर्पल ब्लू ऐसा कॉम्बिनेशन में वो दिख रहा है। With the help of N one nozzle यहाँ पे मैं रोजेट निकाल रही हूँ। आप एन टू नोज़ल, आप वन एम नोज़ल कोई भी यूज़ कर सकते हैं।
तो सेम नोज़ल से मैं नीचे स्टार बना रही हूँ, आप चाहो तो बॉर्डर बना सकते हो। एन वन नोज़ल यहाँ पे मैंने इस्तेमाल किया है, जो ऊपर रोजेट है और नीचे स्टार है। तो इस तरीके से मेरा कवर केक पूरी तरीके से हो चुका है। एंड ऊपर जो है वो सिल्वर कलर के मैं यहाँ पे बड़े स्प्रिंकल यूज़ कर रही हूँ। परफेक्ट साइड से भी लगा लेती हूँ और फाइनल फिनिशिंग सिल्वर स्प्रे से करते हुए मेरा केक रेडी हो चुका है। यस, तो आप देख सकते हैं same photo theme cake Masha and bear in vanilla, that is Rajbhog flavour में यहाँ पे मैंने बनाया है। तो है ना बिल्कुल अमेजिंग। तो ये इस video में आपने same theme same photo cake दो फ्लेवर में देखे, एक Chocolate truffle और एक है राजभोग। होप आपको video यूज़फुल रही होगी। मेरे video को like कीजिए, share कीजिए, कमेंट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसे ही नए video के साथ, तब तक बाय बाय।